नमस्कार बच्चों, तो बच्चों हम अरंबिक नगर वाला जो हमारा दिहाई चल रहा था, उसका हम दूसरा भाग लेकर के उपस्तित हैं, अब हम अरंबिक नगर का जो बाकी का बचा हुआ हिस्सा था, अब हम उसको इस वीडियो में करेंगे बच्चों, आपको पता ही है कि कुछ चीजों को बनाने के लिए कुछ अन्या चीजों की विजरूरत पड़ती है, जिसे कच्चा माल कहते हैं और ये जो कच्चा माल है वो प्राकृतिक रूप से भी मिलता है और उसका उत्पादन भी होता है जैसे किसानों द्वारा पैदा किये गए कपास को कच्चा माल कहते हैं जिससे बाद में कपड़ा बनाया जाता है लेकिन तांबा, लोहा, सोना, चांदी जैसे बहु मुल्या पदार्थों को वे दूर दूर से लेकर आते थे जैसे तांबे का आयात राजस्तान की जो तांबे की खाने होती थी खेतडी में वहां से मुगाया जाता था ओमान से भी तांबे का आयात होता था ओमान एक देश का नाम है टिन का आयात आधुनिक इरान से होता था सोने का आयात आधुनिक करनाटक से होता था और बहु मुल्या पत्थर गुजरात इरान और अफगानिस्तान से मंगवाया जाता था हमने देखा कि वहां रहने वाले लोग शिल्पकारी का काम कर रहे हैं अलग-अलग हत्यार बना रहे हैं, अभूशन बना रहे हैं वे सभी पैसा तो कमा रहे हैं पर खाने के लिए किसी चीज का उत्पादन नहीं कर रहे अब हम ये देखेंगे कि जो लोग नगरों में रह रहे थे उनके लिए भोजन की विवस्ता कैसे होती थी जो लोग गाउं में रहते थे वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे किसानों द्वारा उगाया गया अनाज ही शेहर के लोगों को दिया जाता था हडपा के लोग ग्यहूं, जों, दाले, मटर, धान, तिल और सर्सों उगाते थे सिंचाई के लिए पानी का संचय किया जाता था समय पढ़ने पर उसी पानी का प्रियोग किया जाता था हडपा के लोग गाएं, भैंस, भेड, बकरियां पालते थे, मचलियां पगरना और हीरन जैसे जानवरों का शिकार करना भी उनका पेशा था इस तरहें शहर के लोगों के लिए भोजन की विवस्ता की जाती थी अब हम गुजरात में हडपा कालिन नगरों का सुक्षम निरिक्षन करते हैं गुजरात के कच्छ के पास एक नगर बसा था धोला विरा इस शहर की विशेश्ता यह थी कि ये तीन भागों में बंटा हुआ था आपको पता ही है कि हडपा कालिन जादा तर नगर दो भागों में ही बंटे होते थे प्रंतु धोला विरा तीन भागों में बंटा हुआ था इसके हर हिस्से को पत्थर की दिवारों से घेरा गया था इसके अंदर जाने के लिए उँचे उँचे प्रवेश दवार थे इस नगर में एक खुला मैदान भी था जो शायद लोगों के इस्तेमाल के लिए बनाया गया था यहां सारजनिक अयोजन होते थे यहां पर मिले अवशेशों में हडपा लीपी के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों पर खुदा हुआ पाया गया है यह एक अनोखा अवशेश है गुजरात की साबर मती की एक उप नदी के किनारे बसा लोथल नगर एक ऐसे स्थान पर बसा था जहां कीमती पत्थर जैसा कच्चा माल असानी से मिल जाता था इस नगर में एक बंढ़ार ग्रही भी था इस बंढ़ार ग्रही में कई मोहरे मिली थी साबर नदी के पास समुद्र भी था यहां बंदरगा भी था जहाजों के द्वारा समान को एक जगह से दूसरी जगह पर उन्चाया जाता था जब किसी समान को दूसरी जगह भेजा जाता है तो उस पर कुछ पता लिखा जाता है ताकि पहचान हो सके इन मोहरों का प्रयोग समान से भरे उन डिबों या थैलों पर पहचान करने के लिए किया जाता है थेले को बंद करके उनके मुहाने पर गिली मिट्टी लगाई जाती है उस पर मोहर लगाते हैं इसे मोहर बंदी कहते हैं बच्चो ये जो हडपा सब्वेता थी लगबग एक हजार साल तक चलती रही अच्छानक पता नहीं क्या हुआ कि एक हजार साल के बाद ये जो सब्वेता थी धीरे धीरे पतन की और जाने लगी आखिर इसके पतन के क्या कारण थे आएए अब हम उस पर प्रकाश डालते हैं लगबग 49 सो साल पहले एक बदलाव देखने को मिला अचानक लोगों ने इन शहरों को छोड़ दिया जो कच्चा माल आयात होता था वो चीजें आना कम हो गई सडकों पर नालियां बंद हो गई जो नालियां तूट गई थी उनकी मरम्मद नहीं होती थी इस वज़ा से सडकों पर कचरे के धेर लग गई जल निकास प्रनाली नस्ट हो गई पुरानी इमारतें तूट गई लोगों ने जुगी जोपड़ी बना कर रहना शुरू कर दिया कुछ भी योजना से नहीं हो रहा था ऐसा लग रहा था कि लोगों ने रहना बंद कर दिया है कुछ लोग बताते हैं कि तलाब और नदिया सूख गई थी जिस कारण लोगों का रहना मुश्किल हो गया था कुछ लोग बताते हैं बार आ गई थी जिस कारण लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा था जंगलों का विनाश हो गया था इंटे बनाने के लिए लकड़ी की जिरूर्थ होती है प्रन्तु इंदर ना होने के कारण उन्हें सब छोड़ना पड़ा शासकों का नियंत्रन स्माप्त हो गया था इसकी वज़ा से युद्ध जहसे हलाद बने होंगे आधोनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियां उजड़ गई थी लोग नई जगायां पर जाकर रहने लगे थे इसके लगबग 1400 साल बाद नए नगरों का विकास हुआ तो देखा बच्चों आपने किस तरह हडपा की सभ्यता का विकास हुआ और इतनी योजना के साथ विक्सित एक बड़ी सभ्यता आज अपनी पहचान खो बैठी है जिस तरह से इस शहर को बनाया गया था उस समय में ये अपने आप में अद्भुत है साधनों का भाव ग्यान का भाव होते हुए भी इस तरह किसी सभ्यता को विक्सित करना बहुत बड़ी बात है इसी तरह कि पुराने अफशेश या पुरानी उमारतों को देखकर हमें उसके बारे में जानने की उत्सुकता होती है जब हम इन इमारतों की देखवाल नहीं करते तो वे एक खंड़हर का रूप ले लेती हैं तो हमारा ये फरज बनता है हमारा ये करतव्या बनता है कि हम ये जो खंडर हैं जो इतिहासिक इमारते हैं उनकी देखवाल करें क्योंकि ये हमारे लिए विरासत हैं हम भी देखते हैं, इसको हमारे से पहले आने वाली पीडियों ने भी इनको देखा और बाद में आने वाली पीडियां भी इनको देखेंगी तो इसलिए हम सब को, इन सब को, इन इमारतों को संभाल करके रखना बहुत ही जरूरी हो जाता है और बच्चों अब हम संसार के एक विशेश अजूबे के बारे में जाननेंगे और वो अजूबा है मिस्र के पिरामिड लगबग 5000 साल पहले मिस्र में शासन करने वाले रजाओं ने सोना, चांदी, हाथी दान, लकडी और हीरे जुहरात लाने के लिए अपनी सेनाएं दूर दूर तक भेजी इन्होंने बड़े बड़े मकबरे बनवाए जिने पिरामिड के नाम से जाना जाता है प्राचिन मिस्र में मनुश्यों को जलाने की प्रथा नहीं थी वे शवों को ऐसे ही दफना देते थे वे मानते थे जीवन मरने के बाद भी चलता रहता है रजाओं के मरने पर उनके शवों को इन ही पिरामिडों में दफना कर सुरक्षित रखा जाता था इन शवों को मम्मी कहा जाता है उनके शवों के साथ साथ खाने पीने की चीजें कपड़े गहने हथियार जानवर और कभी कभी तो उनके सेवक सेविकाओं को भी द जफना दिया जाता था। वहाँ जनता राजा को देवता के रूप में मानती थी, उनको लगता था मरने के बाद राजा अन्य देवताओं से मिलेगा। इस प्रंपरा को देखते हुए मिसर में सबसे ज़्यादा धन दोलत खर्च किया जाता था। तो बच्चों क्या आपको लगता है कि क्या ये प्रम्परा सही थी? नहीं, ये देखा जाए तो अंद विश्वास से भरी प्रम्परा थी, ऐसा लोगों का भ्रहम ही था. लेकिन इन पिरामिडों को देखकर हरानी जरूर होती है कि कैसे आधुनिक मशीनों के बिना इतने बड़े बड़े पत्रों को इतनी उन्चाई पर उन्चाया गया था. तो बच्चों, आज हमने हडपा सभेदा के बारे में पढ़ा. आपको पता ही है कि हडपा इसका क्यों नाम दिया गया क्योंकि सबसे पहले इस नगर की खुदाई होई थी. फिर हमने कैसे पढ़ा कि वहाँ पर विभिन परकार के और भी नगर थे, उनके जो नगरों की विशेशताएं थी, उनके बारे में देखा हमने, वहाँ पर जो शिल्प थे, वहाँ पर पाए जाते थे, वहाँ पर जो क्रेशी होती थी, उसके बारे में पढ़ा. फिर अंत में हमने ये भी जानने का प्रयास किया कि ये जो हडपा सबता थी कैसे उसका पतन हुआ अब जब हम ये बात करते हैं कि जब हम पुराने खंडरों को देखते हैं या पुरानी किसी मारत को देखते हैं और लोग उसको लंबे समय तक याद रखें और आने वाले पीडी जो है वो भी उसको देख सकें तो इसलिए हमारा सब का ये फरज बनता है करतव्या बनता है कि हम इस प्रकार के जो खंडर है या जो इमारत है जिसका इतिहासिक महत्व है उसको हम संभाल करके रखें ताकि आ उनका जो प्राची नितिहास है उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। अब हमने क्या जाना, क्या पढ़ा, क्या समझा है, उसको हम प्रशन उत्तर के माद्दम से थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे। पुरा तत्तव विदों को कैसे ग्यात हुआ की हडपा सभेता के दुरान कपड़े का उप्योग होता था। ये बहुवी कल्पी प्रशन है, आपको सही उत्तर बताना है। पहला इसका जो उप्शन है, अनुमान लगाया जाता था, कपास की खेती होती थी, मूर्तियों और कुछ चीजों पर कपड़े के अवशेश मिले। तो अगर हम तीनों विकल्प देखते हैं, तो हमें जो तीसरा विकल्प है, वो सही लग रहा है कि मूर्तियों और कुछ चीजों पर कपड़े के अवशेश मिले। अब हम दो जोड़े हैं, उनका हमने सुमेल करना है, एक तरफ है तामबा, सोना, टिन, बहु मुल्य पत्थर और दूसरी तरफ है गुजरात, अफगानिस्तान, राजिस्तान, करनाटक। यानि अगर हम बात करें, तो यह धातुएं हैं, यह अन्या चीज़ें हैं, यह हमने देखना है कि सिंदुगाटी के लोग इनको कहां से मंगवाते थे, तो जब हम तामबे की बात करते हैं, तो हम राजिस्तान से, वहां पे जो खेतरी की कह सकते हैं, खाने हैं, वहां से सिं और जो टिन है, वो एक देश है, अफगानिस्तान, वहां से मंगवाया जाता था, और जो बहुमुल्या पत्थर हैं, वो पास में से ही, जो गुजरात का समुद्री तढ़ था, वहां से मंगवाया जाता था, अब फिर एक बहुविकल्पी प्रशन है, हडपा के लोगों के ओजार बनाने के लिए, लिपिक, मुहरों पर लिखते थे, समान ले जाने और खेती करने के लिए, तो अगर हम बात करें, तो ये सारी चीजें ही होते थी, तो इसका मतलब जो चोथा विकल्प है, उपरोक्त सभी, तो ये अंसर सही है, आईए अब हम चर्चा करें, अब चर्चा करके अपने विचार बताएं, इस अध्याय में टैरा कोटा से बने खिलोनों की सही सूची बताओ, हल, पहिये की गाड़ी और मिट्टी के जानवर, नमबर दो, बल्ला, मिट्टी के बरतन, नमबर तीन, मूर्ती, हूलदान और बाट, तो अगर हम बात करें, तो हम जो पहले वाला नमबर एक है, का उप्शन है, वो सही लग रहा है, हल, पहिये की गाड़ी और मिट्टी के जानवर, जो थे, वो टैरा कोटा से बने हुए खिलोने होते थे, अगला प्रशन है, हडपा के लोगों की भोजन समागरी की सूची बनाओ, आज इन में से तुम क् खाते हो, निमन लिखी सूचियों में से सही सूची को चिन्नित करें, तो तीन सूचिया दी गई हैं, सूची का, सूची कख, और सूची गा, सूची का में दिया गया है, ग्यहूं, जों, दाले, मटर, धा, तिल, चावल और सरसों और सूची खा में ग्यहूं, मटर, घी, ब्रेड, अचार, मास, तिल और सरसों और सूची गा में ग्यहूं, जों, अंडे, पास्ता, राई, चना और सरसों तो अगर हम बात करें तो हमारा जो उत्तर होगा वो सूची का होगा क्योंकि ग्याहूं, जों, डाले, मटर, धान, तिल, चावल और सरसों हडपा के लोगों के भोजन की समागरी में शामिल किया जाता था आज के समय में भी हम इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, इन में से ग्याहूं, डाले, मटर और चावल को तो सभी लोग इस्तेमाल करते हैं आउ करके देखें, अपने शहर या गाउं की तीन महत्मपुर्ण इमारतों का बेवरादो, क्या वे बस्ती के महत्मपुर्ण इलाके में बनी हैं, इन इमारतों का उपयोग किसलिए किया जाता है बच्चो अपने शहर की कोई तीन इमारतों के बारे में बात करें आपको बताना है वे कहां है और उनका क्या क्या उप्योग है आज हम जिस शहर की तीन इमारतों का जिकर करेंगे उसे नवाबों का शहर कहते हैं शायद आपको ये जानकर अंदाजा लग गया होगा कि हम किस शहर की बात कर रहे हैं इस शहर की पहली इमारत को देख कर पहचानो और बताओ इस इमारत का नाम बताओ क्या है ये संग्रहाल्या है साइन सीटी है या नेशनल पार्क है हाँ ये साइन सीटी है ये कहां स्थित है मीर गंज पीर गंज या अली गंज हाँ ये कहां है अली गंज में स्थित है इसका क्या क्या उप्योग है उस तक पढ़ने के लिए विज्ञान और ब्रहमाण की जानक जानकारी के लिए या घूमने के लिए बिलकुल सही बताया आपने यह विज्जान और ब्रहमांड की जानकारी के लिए है इस शहर की दूसरी इमारत को जाने चित्तर में ये क्या है यह लखनव का प्रसेद Tous ऑस और सही ऑप्षन बताएं मिनार है घंटा घंटा घंब या कुद्व मिनार है बिलकुल सही यह लकनव का घंटा घर है यह है भारत का सबसे ऊचा घंटागर है इसकी ऊचाई खालिस्तान मिटर है कुछ आप option दे रहे हैं 215 मीटर है 214 मीटर है या 221 मीटर है हाँ इसकी उन्चाई 221 मीटर है लखनौ शहर की तीसरी इमारत को देखते हैं इस इमारत का क्या नाम है चलो option देते हैं इमाम बाड़ा मस्जिद दरगा हाँ ये इमाम बाड़ा है इसको बड़ा इमाम बाड़ा के नाम से भी जानदा जाता है ये तीनों इमारत इतिहासिक स्तल हैं जिनको देखने दूर से लोग आते हैं लखनव उत्रपरदेश की राजदानी भी है तो बच्चो आपको हडपा की कहानी और उसके जो अभ्यास के प्रशन है वो समझ आये होंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद